दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो आज है माँ कात्यायनी जी का दिन, आज उन्हीं के स्वरूपों का पूजा अर्चना होगा। तो मैं यहाँ पे झाड़ू लगा के वाइपर से झाड़ू लगाती हूँ क्योंकि यहाँ झाड़ू नहीं लगता है। उसके बाद मैंने पोछा मार ली यहाँ पे। तो अभी किचन में थोड़ा सा बर्तन था, मैंने धुल ली क्योंकि सुबह सुबह रोटी भाजी मैंने बेटी का बनाई थी टिफ़िन में उसको। उसके बाद मैं काम में लग जाती हूँ क्योंकि सुबह सूट करने का टाइम नहीं रहता है, बहुत घाई रहता है। तो यहाँ पे काम निपटाने के बाद मैं बाहर आ गई हूँ। ये कल का रंगोली है, इसको मैंने उठा के पहले बाहर धुल देती हूँ क्योंकि अंदर बाहर अच्छे से साफ़ सफाई करके एक भी जूठा बर्तन ना रहे, उसके बाद पूजा में बैठे तो ज़्यादा बेहतर रहता है। तो बाहर भी मैंने धुल ली। धुलने के बाद मेरे गमले में आज वापस तीन फूल आया है भोलेनाथ जी के लिए, तो ये फूल भी मैंने तोड़ ली। तोड़ के इसको रखने के बाद मैं फिर चली गई नहाने के लिए। नहा के अभी मैं आ गई हूँ। तो अभी नहाने के बाद मैं सबसे पहले सूर्य नारायण भगवान को जल देती हूँ, फिर मैं चलूँगी मंदिर में पूजा करने के लिए। तो चलिए आप सबको भी लेके चलती हूँ मंदिर में। तो यहाँ पे आप दर्शन कर लीजिए मेरे जवारे का, तो माता रानी का आप दर्शन कर लीजिए। उसके बाद मैं आ गई हूँ वहाँ से बर्तन उठा के किचन में बर्तन धोने आई हूँ भगवान का, तो उनका काथा अलग रखती हूँ किचन में। यहाँ पे बर्तन धुल ली हूँ। उसके बाद मैं साफ पानी से इसको थोड़ा सा एक बार साफ़ कर लेती हूँ। वापस मैं इनको ला के यहाँ पे पूजा स्थान पे रख देती हूँ। अभी यहाँ आने के बाद मैंने तीनों लड्डू गोपाल को स्नान करा दी हूँ, भोलेनाथ का श्रृंगार कर दी हूँ। तो इन सब का होने के बाद अभी मैं सबसे पहले जवारे को सींचूंगी। तो जो मेरा जवारा है ना, देखिए इतना बड़ा हो गया। तो इस तरीके से बड़े होने के बाद पानी डालें, ऐसे छींटे डाल डाल के पानी डालें, एक साथ में ऐसे उड़ेले नहीं। उससे क्या है ना, ज़्यादा पानी चला जाता है तो थोड़ा सा बुरसी जैसा वाइट वाइट होता है ना, वैसा लग जाता है। तो इस तरह से आप फूल या कोई कुशा वगैरह लेके जिससे भी आप डाल सके, तो ऐसे छींटे मार के आराम आराम से डालें। और अगर आपके कलश का पानी सूख गया है ना, तो इस तरीके से आप डाल सकते हैं बिना कलश को छेड़खान किए। जैसे जो आम का ये पत्ता है ना, ये पत्ते के सहारे आप इसमें धीरे धीरे से कोई बर्तन से पानी लेके आप डाल सकते हैं। ये मुझे मेरे गुरुजी ने, जो मुझे गुरु दीक्षा दिया उन्होंने मुझे बताया था, क्योंकि माता रानी के सामने कलश सूखा नहीं रहना चाहिए, तो इसके लिए आप इस तरह से पानी डाल सकते हैं। कलश में पानी भरने से कोई दोष नहीं होता है, लेकिन अगर आपको ये ऑप्शनल है, अगर आपको सही ना लगे तो मत करें। मैं आपको बस शेयर कर रही हूँ एक आइडिया, और मुझे ये पंडित जी ने बताया, इसके लिए मैं शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए आप बहुत ही आराम से पानी डाल सकते हैं। मैं आपको डाल के बता रही हूँ, पर मेरा सूखता ही नहीं है, इसको बस मैं बताने के लिए आप बता दी हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं दरवाजे पर कभी रंगोली बनाने के मूड में नहीं रहती हूँ, तो इस तरह से फूल से सजा देती हूँ। कभी भी आप पूजा करने जा रहे हैं, कोई अच्छा पूजा कर रहे हैं साल भर में आने वाला, तो इस तरह से थोड़ा सा दरवाजे को भी सजा दें, जिससे कि दरवाजे से ही माता रानी आती हैं। तो उसके बाद मैं यहाँ पे होने के बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए ये मैं आज माता जी के लिए मैं हार बनाई हूँ, मंगवाई हूँ सॉरी। तो ये हार लगा के मैंने पूजा अर्चना अच्छे से हो गया। यहाँ भोग सेवा आरती मुखवास पान का जो भी खाना उनको भोग सॉरी भोग में जो प्रसाद वगैरह लगाना रहता है वो सब मैंने लगा दिया। अभी दोपहर को जो भी फलाहार बनेगा वो लगेगा। अभी फ्रूट दही और ये सब का मैंने प्रसाद यहाँ लगा के आप सबको दर्शन करा रही हूँ। तो आज आप सब भी अपने मन में भाव रख के माँ कात्यायनी जी का दर्शन कर लीजिए। आप सभी के ऊपर कृपा बनाए रहे माता रानी।
तो इसके बाद देखिए यहाँ पे लड्डू गोपाल को मैंने भोग लगा के बैठा दी हूँ, क्योंकि ये लोग भी नहा के यहाँ बैठ गए थे। सुबह मेरी बेटी जाते जाते इनको उठा के बैठा देती है और मिश्री का भोग लगा देती है, कभी पंचमेवे का। बाद में मैं इनको स्नान करा के फिर से भोग लगाती हूँ। तो ये मैं वापस धूप लगा रही हूँ। धूप तो मैं ना बारह बजे तक कंटिन्यू जलाती रहती हूँ, जलाती रहती हूँ। फिर जब मैं पाठ करती हूँ तो वापस आरती करती हूँ। तो इस तरह से अभी मेरा नवरात्रि में दिन भर मेरा धूप चलते ही रहता है। तो यहाँ पे देखिए मेरा पूजा अच्छे से सब कुछ हो गया, पर बीच बीच में फिर भी मैं धूप जलाती हूँ। तो ये सब होने के बाद अभी मैं एक आरती कर ली हूँ। बाद में भी फिर मैं एक आरती करती हूँ, क्योंकि जब पाठ कर लेती हूँ तो मैं दूसरा आरती करती हूँ, शाम को एक तीसरा आरती होता है। इस तरह से मैं आरती करती हूँ। तो यहाँ पे आरती हो गया है। आप सब भी माता जी का आरती ले लीजिए, आप सबको भी मैं आरती दिखा रही हूँ, अपने माथे से लगा लीजिए। तो ये माँ कात्यायनी का रूप समझ के आप सब भी आरती ले लीजिए। यहाँ पे मैं अभी माला करूँगी और मेरी देवरानी फलाहार बना रही है। तो आज वो फलाहार में कुछ ज़्यादा बनाने वाली है, क्योंकि मैं अकेली रहती हूँ तो इतना नहीं बनाती हूँ। उन लोग को भी कितना मना करेंगे तो भी वो लोग बहुत सारा बना देते हैं और बना करेंगे। तो आज वो स्पेशल बना रही है आलू की सब्ज़ी टमाटर डाल के और उसमें काली मिर्च का पाउडर और हरी मिर्ची डाल के बनाती है। और उसके बाद इसमें राजगिरे का आटे का पूरी बनाएगी और उसके बाद यहाँ पे बेफर को तल के लाई है। तो अभी मैं भोग लगा देती हूँ माता जी को। तो देखिए ये है भाजी और ये है राजगिरे का आटे का पूरी और ये बेफर भी वो लोग घर पे ही बनाए हैं और काजू तले हैं। तो मैं कितना भी मना की थी इतना सारा इन्होंने बना दिया, क्योंकि ये लोग ही बनाते हैं। अगर ये लोग रहते हैं ना तो ये लोग बनाते हैं। अभी बच्चों लोग का पेपर चल रहा है तो थोड़ा सा जॉइंट फैमिली है तो थोड़ा सा एक जगह नहीं आ पाते हैं, तो थोड़े से दूसरे घर पे रहते हैं, तो आने जाने में भी पेपर की वजह से उतना नहीं आ पाते। तो अभी मैं माता जी को निवाला खिला दूँगी, एक दो निवाला खिलाने के बाद ही मुझे तसल्ली होती है। उसके बाद मैं इनके पास ये प्रसाद भोग रख दूँगी। तो ये भोग उनके पास इतना टाइम तक रहती हूँ जितना कि, कि इंसान को, एक व्यक्ति को खाने में टाइम लगता है, उतने टाइम तक ये प्रसाद रहता है। उसके बाद मैं वहाँ से हटा लेती हूँ।
यहाँ पे इनका भोग सेवा हो गया है और उसके बाद अब मैं भी जाऊँगी फलाहार करने के लिए। तो आप सबको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट में बताना। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना ना भूलना। जय माता।